ed ने जिस प्रकार पांच बार समन दिया और माननीय मुख्यमंत्री Hemant Soren supreme court high court भागते भागते थक गए, बल्कि सब जगह से उनको दुत्कार दिया गया।
क्या?
तो अभी ed चुप क्यों है? इससे यही निष्कर्ष निकलता है कि ed, भाजपा और JMM तीनों मिले हुए हैं, अपनी राजनीतिक रणनीति को स्थापित करने के चक्कर में जनता के साथ धोखेबाजी कर रहे हैं और लगता है कि BJP JMM के साथ कोई ना कोई समीकरण बना रहा है।
संक्षिप्त राजनीतिक टिप्पणी जो झारखंड में वर्तमान में चल रहा है, ED, हेमंत सोरेन और BJP, क्या आपको लगता है?
नहीं, इसमें मैं कह सकता हूं कि ED ने जिस प्रकार पांच बार समन दिया और माननीय मुख्यमंत्री Hemant Soren supreme court high court भागते भागते थक गए, बल्कि सब जगह से उनको दुत्कार दिया गया।
ये तीनों के बीच चल क्या?
तो अभी ED चुप क्यों है? इससे यही निष्कर्ष निकलता है कि ED, भाजपा और JMM तीनों मिले हुए हैं, अपनी राजनीतिक रणनीति को स्थापित करने के चक्कर में जनता के साथ धोखेबाजी कर रहे हैं और लगता है कि BJP JMM के साथ कोई ना कोई समीकरण बना रहा है। और
लोकसभा चुनाव लगता है कि दिखेगा कुछ और?
अब वो तो हो सकता है, लेकिन अभी अभी जो दिख रहा है, ED, BJP और JMM ये मिले हुए हैं और जनता को एक प्रकार से बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं।
हम्म। लेकिन क्या हाँ।
ये शर्मनाक है भारतीय जनतंत्र के लिए। और भारतीय जनतंत्र में ये जो कुछ संस्थान है, ED हुआ, सीबीआई हुआ या जो भी संस्थान है या चुनाव आयोग हुआ, इनको निष्पक्ष भाव से काम करना चाहिए। तो जैसा दिख रहा था, इसी बार नहीं, इसके पहले भी एक मान्य राज्यपाल थे, रोज बोलता था लिफाफा नहीं खुल रहा है।
लिफाफा
अरे लिफाफा में क्या हो रहा है, क्या है भाई? ये कोई ऐसी गुण रहस्य है क्या? जनता उससे प्रभावित होने वाला है। आखिर लिफाफा कुछ हुआ नहीं, खुला भी नहीं, फुस हो गया, ये भी ऐसे ही।
खाली बरगलाया गया।
तो जनता को बेवकूफ़ बनाने का एकदम गलत काम हो रहा है। और मुझे लगता है ED में थोड़ी भी ईमानदारी हो, BJP और JMM में जनता के बीच में ईमानदारी हो, तो ये मामला को पारदर्शिता के तौर पर सामने आना चाहिए।
भ्रष्टाचार किया है तो कार्रवाई होनी चाहिए थी।
बिल्कुल होनी चाहिए, कोई भी भ्रष्टाचार से ऊपर नहीं है। और ये मामला लोगों को बहुत चकित कर रहा है, दुखित कर रहा है।
अभी तक आप पिछले, जब से मैं देख रहा हूँ, पिछले कोरोना के बाद दो तीन सालों से आप आंदोलन चला रहे हैं कि।